तो दोस्तों, आज हम बनाएँगे गेहूँ के आटे के बिस्किट। मैं आपको बताती हूँ तरीका। बिस्किट आप किसी भी तरीके से बना सकते हैं। तो चलिए, यहाँ पे मैंने क्या किया है, एक कटोरी लिया है गेहूँ का आटा। जो आप चपातियाँ बनाते हैं तो वो आप आटा ले लीजिए एक कटोरी। और अब इसमें हम डालेंगे ऑयल। आप जो भी कुकिंग ऑयल यूज करते हैं तो आप इसमें ऑयल डाल सकते हैं। तो यहाँ पे करीबन हम चार चम्मच इसमें तेल डाल देंगे, यानी कि रिफाइंड ऑयल डाल देंगे। ये देखिए, तीन चम्मच हो गया है, अब ये चार चम्मच हो गया है बस। अब इसके बाद में हम इसमें डाल देंगे चीनी। बिल्कुल सिंपल सा तरीका आपको बता रही हूँ। आप जब इसको बना करके खाएंगे दोस्तों, सच बोल रही हूँ, और आपको इतने टेस्टी लगेंगे कि आप बार बार बनाएंगे। तो इसमें मैंने एक कटोरी चीनी डाल दिया है, एक छोटी कटोरी। अगर कप से नापेंगे आप तो मात्र एक कप चीनी आप इसमें डालें। तो यहाँ पे मैंने खड़ी चीनी डाली है, यानी कि दाने वाली चीनी डाल दी है। आप चाहें तो इसमें पाउडर भी डाल सकते हैं। अब इसको हम करेंगे मिक्स अच्छे से। और अब इसके बाद में हम यहाँ पे देख सकते हैं ये मिक्स हो चुका है। अब इसमें हम पानी डालेंगे। पानी हम थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके और इसका डो बनाएंगे, यानी इसको हम गूंदेंगे। ये देखिए, थोड़ा-थोड़ा पानी डालना है और आटे को मसलना है। जो इसमें मैंने चीनी डाली थी, डाली थी वो अपने आप से थोड़ी-थोड़ी घुलती जाएगी जब आप आटे को गूंथेंगे। ये देखिए, आटे को मैंने अच्छे से गूंद लिया है और इसमें हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे और आटे को गूंदते जाएंगे। बिल्कुल सिंपल सा तरीका है, इसमें कोई झंझट नहीं है। अगर आपने कभी भी भोजन नहीं बनाया होगा, कभी भी खाना नहीं बनाया है, तब भी आप आराम से बना सकते हैं। अब इसमें हम डाल देंगे ये थोड़ी सी गरी। यहाँ पे मैंने कद्दूकस कर लिया था सूखा नारियल। आप इसकी जगह पर कोई भी ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो। इसमें आप काजू भी डाल सकते हैं, इसमें आप बादाम भी डाल सकते हैं क्रश करके। तो यहाँ पे लेकिन मैंने सिर्फ सूखा हुआ नारियल डाला है, कोकोनट। तो चलिए अब इसको हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं पूरा आटा अच्छे से मिक्स हो चुका है और यानी कि गूंद लिया है। और अब इस आटे को हम पूरे आटे को एक जगह पर करेंगे गूंद करके इस तरीके से। आप देख सकते हैं बिल्कुल थोड़ा सा ही पानी लगा हुआ है। मैं आपको दिखाती हूँ, ये आटा हमारा बिल्कुल बन करके तैयार हो चुका है, यानी गूंद चुका है। और आप देख सकते हैं इसमें बिल्कुल आधा कटोरी से भी कम पानी इसमें लगा है। तो चलिए अब आगे करना क्या है, अब हम इस आटे को बस समेट के इस तरीके से रख दिया है और इसको हम ढक देंगे। और इसको केवल मात्र हमें दो मिनट के लिए छोड़ना है, इससे ज़्यादा टाइम बिल्कुल भी नहीं। तो चलिए हम दो मिनट के लिए इसको छोड़ते हैं। तो लीजिए दोस्तों, ये दो मिनट हो चुके हैं। अब हम क्या करेंगे, इस आटे को थोड़ा सा इसमें हम लगा देंगे ऑयल। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा हाथों में ऑयल ले रही हूँ, ये देखिए कुकिंग ऑयल ले रही हूँ, और इसको आटे में हम लगा देंगे इस तरीके से। और बस थोड़ा सा आटे को हम मसल करके फिर एक सा एक सा कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से। दोस्तों एक बार ज़रूर इस रेसिपी को आप ट्राई करना, आप देखेंगे आपके पूरे घर को ये रेसिपी पसंद आएगी। और आपको इसका बिल्कुल बहुत ज़्यादा टाइट डो नहीं बनाना है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं बनाना है। अब इसमें मैंने ले लिया है सूखा आटा, जो गेहूं का आटा होता है वो सूखा आटा ले लिया है परोथन के लिए, जो इसमें लगाने के लिए। तो चलिए हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा आटा तोड़ेंगे और थोड़ा सा सूखा आटा लगा लेंगे और हम इस आटे की तोड़ लेंगे लोइयाँ। यानी सबसे पहले हम लोइयों को बनाएंगे। ये देखिए आपको छोटी छोटी सी लोइयाँ बनानी है इस तरीके से। चाहे तो आप बेल करके बना लें, मैं दो तरीके बताऊंगी आपको, तो आप इसलिए वीडियो पूरा देखना, बिल्कुल भी स्किप मत करना। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं बिस्किट, आप इसको ज़रूर बना करके देखना। तो ये देखिए मैंने सारी लोइयों को तोड़ लिया है और अब इसको हम क्या करेंगे, इस तरीके से हम इसको बॉल बनाएंगे। ये देखिए एक तो तरीका बॉल बनाने का ये है, इसको चपटा कर देंगे, और एक तरीका ये है आप हाथों से भी इसका बॉल बना सकते हैं इस तरीके से। और बस बॉल बना करके आप इसको चपटा कर दीजिए। लीजिए लोई आपकी बन करके बिल्कुल तैयार हो चुकी है। तो आप चाहें तो इस प्रोसेस से अपने बिस्किट को बना सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सूखा आटा लगाएंगे और उसके बाद बेलन से इसको हम बेल देंगे। ये देखिए हल्का सा मोटा ही रखना है, बहुत ज़्यादा पतला बिल्कुल नहीं करना है, बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है, यानी कि मोटा रखना है। ये देखिए इस तरीके से आपको ये बिस्किट बनाना है। ये देखिए इतना मोटा बनाना है आपको। चलिए तो इसको हम रख देंगे एक प्लेट में और इसी टाइप से हम बिस्किट को बना लेंगे। ये बिल्कुल मैं सिंपल सा तरीका बता रही हूँ, आपको सारा सामान भी आप अपनी किचन में मिल जाएगा। ये जैसे कि आपको नहीं है तो आपको ये नहीं कि तुरंत बाजार भागो तुरंत सामान ले आओ, नहीं, आपको मीठा कुछ खाने की इच्छा है तो फटाफट से इसको बनाइए और खा लीजिए। तो इस तरीके से मैं सारे बिस्कुट को बना लूँगी। तो ये देखिए मैं और भी बिस्कुट बना रही हूँ। तो ये देखिए दोस्तों मैंने बिस्कुट को बना लिया है। अब मैं एक तरीका आपको फिर से दिखाती हूँ, आप एक तरीका और भी अपना सकते हैं बिस्कुट को बनाने के लिए। अगर आपको बहुत ज़्यादा जल्दी है तो आप क्या करें, आटे का एक बड़ा गोला लीजिए इस तरीके से। ये देखिए एक बड़ा बॉल लीजिए आटे का और इसको इस तरीके से बॉल बना करके इसको चपटा लोई बना लीजिए। और अब इस लोई में आप क्या करें, थोड़ा सा सूखा आटा लगाइएगा। तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये लीजिए दोस्तों मैंने सूखा आटा इसमें लगा दिया है और अब इसको हम बेलेंगे। ये देखिए अगर आप आटे से नहीं बेलना चाहते हैं तो इसमें आप ऑयल लगा करके भी बेल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन उसे ऑयल से बहुत ज़्यादा खुशखुशे हो जाएंगे, हो सकता है आपको कढ़ाई में ही टूटने लगे। तो आप इस तरीके से परोथन लगा करके बनाएंगे तो ये बहुत ज़्यादा बेस्ट बनते हैं, बहुत ज़्यादा अच्छे और टेस्टी बनते हैं। तो चलिए इसको मैं बेल लूँगी। बहुत ज़्यादा हमें पतला नहीं करना है, मैंने आपसे बताया है। तो चलिए इस तरीके से मैंने इसको बेल लिया है। अब हम क्या करेंगे, सिंपल सा हम लेंगे एक, ये देखिए इतना मोटा आपको बेलना है।
किनारी कैसी बनी है कोई दिक्कत नहीं है, आप देखना कैसे बिल्कुल एक टाइप से निकलेंगे। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है गिलास। अगर आप बहुत छोटे बिस्किट लेना चाहते हैं, बनाना चाहते हैं तो कोई छोटा ढक्कन ले लीजिए, कोई भी छोटा पात्र ले लीजिए, उससे बना सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे गिलास लिया है, तो इस टाइप से मैं इतने बड़े बिस्किट इसके बना लूँगी। ये देखिए इस तरीके से आप गिलास से काटेंगे, बड़ा सिंपल तरीके से कट जाएगा और फटाफट से यानी कि बहुत जल्दी आपके बिस्किट बन करके तैयार हो जाएंगे। वो भी गेहूं के आटे के हेल्दी बिस्कुट आप भी खा सकते हैं, बच्चों को भी खिला सकते हैं और इसका कोई भी आपको इसमें कोई भी ऐसी चीज़ नहीं जो नुकसान करेगा, यानी कहने का मतलब है कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। और इस बिस्कुट को आप बना करके लगातार आप इसको 15-20 दिन आराम से खा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आप एक साथ इसको बना सकते हैं और रख के स्टोर करके खा सकते हैं। तो चलिए इस तरीके से आप बिस्कुट को काट लीजिए। तो चलिए इसको भी हम इस प्लेट में कर देंगे। तो मैंने आपको दो तरीका बता दिया है। बिस्किट का साइज आपको बड़ा छोटा जैसा भी करना है, आप कोई सा भी ढक्कन ले लीजिए, उससे काट सकते हैं तो छोटे साइज हो जाएंगे। और आप इस तरीके से बेल करके बनाना चाहते हैं तो बेल करके बनाइएगा। तो चलिए अब हम इसको तलने के प्रोसेस में चलते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई लिया है और इसमें हम ले लेंगे कुकिंग ऑयल, यानी कि कोई भी रिफाइंड कुकिंग ऑयल जो आप यूज करते हो घर में। तो अब इसमें हम क्या करेंगे, इसको थोड़ा गर्म होने देंगे, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है, थोड़ा हल्का सा गर्म करके। और अब इन जो बिस्कुट हैं ये, इनको हम छोड़ देंगे। ये तेल गर्म हो चुका है अच्छे से और बिस्कुट को हम सेक लेंगे। अब हमें गैस का जो आंच है, ये जैसे कि आप देख सकते हैं, आंच मैंने थोड़ी सी कम कर दी है, यानी कि बहुत ज़्यादा स्लो भी नहीं करना है और फुल आंच पे यानी कि बहुत ज़्यादा तेज भी नहीं करना है, बीच की आंच रखिएगा, यानी कि गैस का जो फ्लेम है थोड़ा स्लो रखिएगा। और ये आप देखेंगे बिस्किट बड़े अच्छे से तल जाएंगे आपके और इतने टेस्टी लगेंगे दोस्तों। मैं आपको गारंटी देती हूँ कि आप बार-बार बना करके खाएंगे और आपके बच्चे भी यही बिस्किट मांगेंगे। आप उनको आराम से बना करके खिला सकती हैं, इसका कोई भी ये नुकसानदायक चीज़ नहीं है और ये हेल्दी बिस्किट हैं। तो ये देखिए इसको मैं उलट पलट के अच्छे से सेक लूंगी दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन होने तक। तो आप देख सकते हैं, लेकिन आपको धीमी आंच पर ही सेकना होगा, यानी कि बहुत धीमी नहीं, आप थोड़ा सा बीच की आंच रखिएगा, फुल तेज ना करें, थोड़ा स्लो कर लीजिए गैस की फ्लेम और आप इसको आराम से सेकिएगा गोल्डन ब्राउन होने तक उलट पलट के। तो लीजिए दोस्तों, ये हमारे जो बिस्किट हैं ये बन करके बिल्कुल तैयार हो चुके हैं। अब इनको मैं निकाल लूँगी एक प्लेट में। चलिए आप क्या करें, इसको कलछी से निकालें तो थोड़ा सा साइड में इस तरीके से तिरछा करिए ताकि एक्स्ट्रा ऑयल इसका सारा निकल जाए। और इसको हम रख लेंगे एक प्लेट पर और इसी तरीके से मैं सारे बिस्किट इसमें निकाल दूंगी प्लेट में। चलिए, और थोड़ा सा और इसको आप कुरकुरा खाना चाहते हैं तो थोड़ा सा और सेक लीजिए, तो इस तरीके से आप कुरकुरा भी खा सकते हैं। ये देखिए जो मैं दूसरा निकाल करके दिखा रही हूँ, तो इस तरीके से थोड़ा सा और ज़्यादा डार्क ब्राउन खाना चाहते हैं तो आप इस तरीके से थोड़ा और सेक लीजिए, तो ये कुरकुरा भी हो जाएगा। ये देखिए, आप इसको ज़रूर बना करके देखिएगा प्लीज़, और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आई या नहीं। तो चलिए अब इसमें हम डाल देंगे बिस्किट कौन से, जो मैंने गिलास से काटे हुए थे, तो वो वाले बिस्कुट अब इसमें हम डाल देंगे और उसी प्रकार से हम धीमी आंच पे इसको हम सेकेंगे बीच की फ्लेम पर। तो चलिए इसको भी हम उलट पलट के सेक लेंगे। ये लीजिए दोस्तों, कितने अच्छे सिक रहे हैं और इसका आप कलर भी देखिए।
मीठा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा भी कर सकते हैं, जैसे बहुत ज़्यादा मीठे पसंद नहीं है तो आप कम चीनी भी डाल सकते हैं। ये लीजिए, ये भी हमारे बिस्किट सीख चुके हैं, तो इसको भी हम इसी प्रोसेस से निकाल लेंगे प्लेट में। ये देखिए, इसमें मैंने चीनी डाली है क्योंकि मीठा ज़्यादा हमारे घर में खाते सब लोग, तो अगर आप चीनी कम डालना चाहें, कम चीनी डालेंगे तो पुए यानी कि ये जो बिस्किट है तो इस पर बिल्कुल भी चीनी आपको नहीं दिखेगी। तो मैंने इस ये भी बिस्कुट सेक लिए हैं। अब इसी प्रकार से मैं सारे बिस्किट को सेक लूँगी और फिर मैं आपको दिखाती हूँ। और मैं ये भी बताऊँगी इन बिस्किट को अगर आप किसके साथ में खाएंगे दोस्तों तो बहुत टेस्टी लगेंगे, वो भी मैं आपको बताऊँगी, दिखाऊँगी भी। तो चलिए मैं सारे बिस्कुट को सेकती हूँ। यहाँ पे मैंने बता दिखा दिया आपको, चाहे तो आप कुरकुरे भी खा सकते हैं, चाहे तो आप हल्का सेक करके इसको इस तरीके से भी बिस्किट को बना सकते हैं। तो लीजिए दोस्तों, यहाँ पे मेरे सारे बिस्किट बन करके तैयार हैं, दोनों तरीके से, जो गिलास से काटे थे वो भी और जो मैंने बेलन से बेले थे वो भी। तो आप कोई भी बिस्कुट बना करके खा सकते हैं, किसी भी साइज में, बड़ा छोटा आप अपने हिसाब से कर लीजिए। तो अब आप क्या करें, इस बिस्कुट को आप लगातार, मैंने आपसे बताया था पंद्रह दिन या फिर बीस दिन इसको आराम से स्टोर कर सकते हैं और आराम से खा सकते हैं। अब अब मैं आपको बता दूं, अगर आप ये बिस्किट आम के अचार के साथ अगर खाएंगे तो दोस्तों सच में बहुत टेस्टी लगते हैं, बहुत टेस्टी। आप ये देखिए, ये मैंने आम का अचार लिया है और अगर इसके साथ में अगर आप इस बिस्किट पर ये अचार लगा करके, आम का अचार लगा करके खाते हैं तो दोस्तों हंड्रेड एंड वन परसेंट आपको ये जो रेसिपी मैंने आपको बताई है आपको पसंद आएगी और इसका, इसका टेस्ट जो है ना बहुत ही मस्त लगेगा आपको। तो चलिए दोस्तों, रेसिपी पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोस्तों में शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं मिलती हूँ नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।